नमस्कार, अभिनंदन और आप सभी का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो पर। इस वीडियो पर हम लोग जो है लॉज ऑफ मोशन चैप्टर जो पढ़ रहे थे उसका कुछ एमसीक्यू क्वेश्चंस इसके प्रीवियस वाले पार्ट में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। इस एमसीक्यू क्वेश्चंस का जो पार्ट टू होगा ये लॉज ऑफ मोशन का, जिसमें हम लोग कुछ और भी क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। तो ये सेशंस में जो भी क्वेश्चंस होते हैं, ये क्वेश्चंस जो है या तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं या फिर जो है आने वाले एग्जाम्स में क्वेश्चंस आ सकते हैं, उसी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। तो आप लोग जो है इस तरह का क्वेश्चंस का ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें और बार-बार इन क्वेश्चंस को बनाएं ताकि आप एग्जाम में जो है बेहतर कर पाएँ। तो चलिए आज का सेशन का पहला क्वेश्चन हम लोग जो है क्या है वो देखते हैं। आज का सेशन का पहला क्वेश्चन है कि a person of 60 kg enters a lift going up with an acceleration of 2 metre per second square. क्या बोला जा रहा है कि जैसे ही हम लोग जो है अक्सर मॉल वगैरह में जाया करते हैं तो वहाँ पर लिफ्ट लगा होता है, लिफ्ट लगा होता है। इस लिफ्ट में कोई व्यक्ति जो है वो अंदर गया, 60 केजी उसका जो है वेट है ऐसा बोला जा रहा है, और ये व्यक्ति जो है वो ऊपर की ओर जा रहा है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन के साथ, है ना, ऊपर की ओर ये जा रहा है, ठीक है, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसका एक्सेलरेशन हो रहा है। तो बोला जा रहा है कि the vertical upward force, upward force क्या लगेगा इसमें, अपवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स लगेगा वो कितना लगेगा इस व्यक्ति पर, वो पूछा जा रहा है। तो हम लोग न्यूटन्स का जो सेकेंड लॉ पढ़े थे उसमें हम लोग क्वांटिटेटिव डेफिनेशन ऑफ फोर्स पढ़े थे, that is F is equals to M into A, F is equals to M A, ये चीज हम लोग डिस्कस कर चुके हैं लेक्चर में, ठीक है। तो इसी एक्सप्रेशन में अगर मास का वैल्यू जो है हम लोग बैठा दें 60 केजी और एक्सेलरेशन का वैल्यू अगर हम बैठा दें 2, है ना, तो ये कितना आ जाएगा 120 न्यूटन। फोर्स का ऐसा यूनिट न्यूटन होता है, ये चीज़ को भी हम लोग डिस्कस किए हैं। तो ये ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, दैट इज 120 न्यूटन, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी? चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारे पास कि a rifle fires a bullet of 60 gram. एक राइफल है, है ना, एक राइफल है इस तरह से, इस तरह से एक राइफल जो है आप लोग अगर देखे होंगे कहीं पे, है ना, इस तरह से एक राइफल है, ठीक है, ये राइफल है, ये जो है ये एक बुलेट को जो है फायर करता है जिसका वेट जो है वो 60 ग्राम दे के रखा है, ठीक है।
With a velocity of 50 metre per second. Velocity क्या देख रखा है, 50 मीटर पर सेकेंड, है ना। The velocity of recoil of rifle is 2 metre per second. जब ये गोली मीन्स जो जब ये बुलेट यहाँ से निकल जाता है इस राइफल से, तो इस गन को, इस राइफल को एक रिकॉइल वेलोसिटी मिलता है, that is 2 metre per second का, है ना, 2 मीटर पर सेकंड का इसको एक रिकॉइल वेलोसिटी मीन्स पीछे की ओर जो है झटका जो लेता है बंदूक वगैरह चलाने के दरमियान, उसका जो है ये झटका का जो मीन्स, अ, वेलोसिटी है वो दिया हुआ है 2 मीटर पर सेकंड, है कि नहीं। तो अब पूछा जा रहा है कि इस राइफल का जो मास है वो क्या होगा, ये पूछा जा रहा है, है कि नहीं। तो अगर हम लोग इस तरह से बात करें, लीनियर कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का हम लोग जो है कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं, और लीनियर कंजर्वे लीनियर मोमेंटम का जो कंजर्वेशन है, कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या बताता है कि यहाँ पर अगर ये कॉलिजन हुआ होगा, कहीं ना कहीं ये जो है बुलेट में कॉलिजन हुआ होगा तभी तो ये बाहर की ओर निकला है कि नहीं। हैमर रहता है यहाँ पर, है ना, इस तरह से एक हैमर लगा हुआ होता है बंदूक के अंदर, है ना, जो कि बुलेट को फायर करने में वो स्ट्राइक करता है बुलेट को, है ना। तो यहाँ पर ये क्या हुआ है, इलास्टिक कॉलिजन हुआ है, कॉलिजन हुआ है, कॉलिजन हुआ है, इसका मतलब क्या कि ये जो वेलोसिटी होगा before collision that is m into a, है कि नहीं, will be equals to 60 into fifty, 60 into fifty, ये बराबर होगा दोनों, है कि नहीं। हम लोग पढ़ चुके हैं लीनियर लीनियर मोमेंटम का जो कंजर्वेशन है, उस लॉ में हम लोग कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम में इस चीज को हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अभी मास इज इक्वल्स टू अगर निकाला जाए तो क्या हो जाएगा, 60 इंटू फिफ्टी अपॉन टू, ये इधर आ जाएगा, है कि नहीं। यहाँ पर किसी को कोई दिक्कत है तो बताइए। अभी ये क्या हो जाएगा, ये 3000 अपॉन टू, तो मास जो है हमारा आ गया, किसमें आएगा, ग्राम में आएगा। मास इज इक्वल्स टू कितना आ गया, 1500, है ना। और अगर इसको हम लोग किलोग्राम में चेंज करेंगे तो 1000 से डिवाइड कर देंगे और ये 1.5 आ जाएगा, 1.5 केजी। तो 1.5 KG that is option number C हमारा जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर है, ठीक है, ठीक है। तो 1.5 केजी या फिर 1500 ग्राम भी आप कह सकते हैं। अगर ऑप्शन में 1500 ग्राम कहीं रहता तो हम लोग उसको भी चूज कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर आंसर जो है वो केजी में दिया हुआ है, इसीलिए हम लोग उसको केजी में कन्वर्ट कर दिए, देन उसका आंसर जो है हम लोग टिक किए, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 जो है हम लोग के पास, two bodies having masses in the ratio of two is to three Fall freely under gravity from height nine is to sixteen. क्या बोला जा रहा है कि दो बॉडी है, दो बॉडी है हमारे पास, है ना, दो बॉडी है। मान लेते हैं कि कोई एक बॉडी ए है और कोई एक बॉडी बी है। ये दो बॉडी है जो कि अंडर ग्रेविटी जो है वो फ्री फॉल कर रहा है, फ्री फॉल कर रहा है। फ्री फॉल मतलब स्वतंत्र रूप से वो गिर रहा है, उसको कोई जो है पकड़ा हुआ नहीं है, ना कोई तरह का उसमें जो है बाध्यता है, ठीक है। ग्रेविटी के अंडर में जो है वो फ्री फॉल कर रहा है, ठीक है। हाइट जो है वो दोनों का, वो उसका जो रेशियो दिया हुआ है वो दिया हुआ है नाइन इज टू सिक्सटीन, और इसका जो है मास का जो रेशियो दिया हुआ है वो है टू इज टू थ्री, ठीक है, ऐसा दिया गया है। तो ratio of their linear momenta, linear momentum का रेशियो जो है वो यहाँ पर निकालना है, मतलब P1 और P2 का जो है हम लोगों को रेशियो निकालना है, है कि नहीं। तो P1 will be equals to what, M1 V1 upon M2 V2, ये हो जाएगा, होगा कि नहीं हो। अभी देखिए अगर हम लोग मास को जो है 2 है ना और अपन 3 मान लें, और वेलोसिटी जो है वो क्या हो जाएगा, वेलोसिटी यहां पर क्या हो जाएगा, तो वेलोसिटी हम लोग को पता नहीं है, तो वेलोसिटी जो है न्यूटन्स का जो है हम लोग इक्वेशन का यूज करके, मीन्स न्यूटन्स का जो इक्वेशन ऑफ मोशन है हम लोग उसको ग्रेविटेशन वाला चैप्टर में पढ़ेंगे, लेकिन अभी हम यहाँ पर डायरेक्ट यूज करेंगे, है ना। That is v square is equals to u square plus two into g into h, है कि नहीं। यहाँ पर v है फाइनल वेलोसिटी है, u जो है इनिशियल वेलोसिटी है, g जो है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, और h क्या है, हाइट है। किसी भी बॉडी का जो हाइट होता है उसको h बोला जाएगा। अब देखिए चूंकि उस बॉडी को जो है वो जब भी कहीं से भी छोड़ेगा तो इनिशियल वेलोसिटी वो जो होगा वो जीरो हो जाएगा, इसीलिए यहाँ पर जो फाइनल एक्सप्रेशन v का जो हो जाएगा वो हो जाएगा v square will be two into g into h, और v will be equals to root under two into g into h, है कि नहीं। तो v1 के जगह हम लोग पुट कर सकते हैं two into g into h one और अपॉन, है ना, इसको अंडर रूट में रखेंगे और under root two into g into h two, है ना। अब देखिए ये टू जी और टू जी ऊपर नीचे खत्म हो जाएगा, है ना, तो ये बच जाएगा two by three into root under h one by h two, ये बच जाएगा, ठीक है। अभी देखिए एच वन और एच टू का जो हम लोग का रेशियो दिया हुआ है तो उसको हम लोग पुट कर सकते हैं, तो यहाँ पर two in by three into nine by sixteen, इसको अंडर रूट हम लोग कर देंगे इस तरह से, है कि नहीं। तो टू बाई थ्री और इंटू क्या हो जाएगा, नाइन का रूट कितना हो जाएगा थ्री और सिक्सटीन का रूट हो जाएगा फोर, तो ये हमारा आंसर कितना आ जाएगा two into three that is that is six और Three into four that is twelve, मतलब one by two that is one is to two. इसका मास का जो रेशियो होगा, मतलब मोमेंटम का जो रेशियो होगा, लीनियर मोमेंटम का जो रेशियो होगा दोनों बॉडी का, वो कितना होगा, one is to two. Linear momentum जो है, मोमेंटा यहाँ पर बोला गया है, प्लूरल फॉर्म है, दो बॉडी का मोमेंटम को यहाँ पर कंसीडर करके उसको प्लूरल फॉर्म में बताया गया है, इसीलिए उसको मोमेंटा बोला गया है, ठीक है। तो दो बॉडी का जो लीनियर मोमेंटम का जो रेशियो होगा यहाँ पर वो होगा क्या, वन इज टू टू, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारे पास, two forces that is 25 newton and 16 newton act on a body of mass 1.0 kg. The minimum acceleration will be. Minimum acceleration कहा क्या, क्या बोला जा रहा है कि 25 न्यूटन और 16 न्यूटन का दो बल किसी एक किलोग्राम के द्रव्यमान के पिंड पर कार्य करते हैं तो न्यूनतम त्वरण क्या होगा वो बताना है, है ना। तो देखिए मिनिमम एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन मिनिमम जो होगा वो क्या होगा, तो सबसे पहले जो है मास का जो डिफरेंस होगा, मास का एक्सेलरेशन का एक्सप्रेशन हम लोग यहां से निकाल सकते हैं, F is equals to M into A। तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, एक्सेलरेशन विल बी क्या हो जाएगा, F बाय एम, है ना। मतलब फोर्स, तो फोर्स जो है, फोर्स का यहां पर डिफरेंस निकालना होगा हम लोगों को, क्यों, क्योंकि हमको मिनिमम एक्सेलरेशन चाहिए, है ना। तो फोर्स का जो डिफरेंस होगा वो होगा 25 newton minus 16 newton upon mass का जो डिफरेंस होगा वो कितना हो जाएगा, 1। मास तो एक ही, एक केजी है, उसका डिफरेंस को हम लोग चाहिए नहीं, एक केजी है, है ना। तो 16 और 25 माइनस 16 ये कितना हो जाएगा, 25 माइनस 16 कितना हो जाएगा, 9, 9 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये जो है मिनिमम एक्सेलरेशन आ जाएगा इस बॉडी का, है ना। मिनिमम एक्सेलरेशन इस बॉडी का कितना आ जाएगा, 9 metre per second square, that is option number C, ठीक है, that is option number C, 9 metre per second square. अगर हम लोग को यहां पर मैक्सिमम एक्सेलरेशन चाहिए होता, मैक्सिमम एक्सेलरेशन चाहिए होता तो हम लोग क्या करते, हम लोग जो फोर्स को है उसको एड ऑन कर देते, जोड़ देते। हमको मिनिमम एक्सेलरेशन चाहिए था, इसीलिए हम लोग फोर्स को क्या किए, डिफरेंस निकाल दिए उसका, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। आज का सेशन का पांचवा प्रश्न जो है वो है, a man is sitting on the upper berth of a coach of a train. कोई व्यक्ति जो है वो ट्रेन में जो है सफर कर रहा है और वो ऊपर वाले कोच में बैठा हुआ है, रिजर्वेशन बोगी में जो है ऊपर वाले कोच में बैठा हुआ है, which is to be stopped. वो ट्रेन जो है जिस पर वो बैठा हुआ है वो रुकने वाला है। Man drops an apple on the open hand of his friend sitting just below. उस आदमी का जो है दोस्त उसी के जस्ट नीचे जो है एक बर्थ में बैठा हुआ है और उसको जो है वो एक सेव देने का कोशिश कर रहा है, है ना। दो मीटर का दूरी बताया जा रहा है दोनों दोस्तों के बीच, है ना, दो मीटर का दूरी बताया जा रहा है। तो पूछा जा रहा है कि एप्पल जो है क्या उस व्यक्ति के हाथ में गिरेगा, मीन्स जो उसका दोस्त है उसके हाथ में गिरेगा, या जो है little away from the hand the direction in the train, थोड़ा सा उसके हाथ के आगे गिरेगा, या फिर जो है उसके हाथ के थोड़ा सा पीछे गिरेगा, या फिर जो है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पर जो ट्रेन है वो रिटार्डेशन की स्थिति में, मतलब वो ट्रेन रुकने के ये में है, लेकिन जैसे ही सेब को वो गिराता है वो व्यक्ति, वहाँ पर जो है सेब को हॉरिजॉन्टल फेस में, हॉरिजॉन्टल फेस मतलब आगे पीछे, इस फेस में कहीं पर रिटार्डेशन करने वाला कोई भी नहीं है, मतलब वो फ्री फॉल में है, रिटार्डेशन उसका होगा नहीं। इसीलिए ये जो सेब है उस आदमी का जो है हाथ के थोड़ा सा आगे गिरेगा, है ना, थोड़ा सा क्या होगा, आगे गिरेगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है ट्रेन के मोशन के डायरेक्शन में थोड़ा सा वो आगे की ओर गिरेगा। ठीक है, चलिए ऑप्शन नंबर बी जो है हमारा यहाँ पे सही है। अभी ऑप्शन नंबर जो है अगला प्रश्न जो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स, वो क्या बताया जा रहा है कि a cannon of 150 KG shot a cannon of ball, cannon ball of 1.5 KG। कोई एक तोफ है, है ना, तोफ अब आप लोग कहीं देखे होंगे अगर इस तरह से उसमें जो है बना हुआ रहता है तोफ में, है ना। तो <coughs> ये डेढ़ सौ के जी का तोफ है और ये जो है इसका जो गोला जो ये फेंक रहा है वो 1.5 केजी का है। ठीक है, वो तो बताया जा रहा है which goes with a velocity of 60 metre, ये 60 मीटर पर सेकंड के स्पीड से, 60 मीटर पर सेकंड की स्पीड से, वेलोसिटी से जो है वो जो है वो गोला जो है फेंका जा रहा है, डेढ़ किलो का जो गोला है, है ना। तो the cannon will recoil with a speed of, मतलब इस कैनन का जो रिकॉइल वेलोसिटी होगा वो कितना होगा, मीन्स पीछे की ओर ये कितना जो है इसका रिकॉइल वेलोसिटी होगा। तो हम लोग लीनियर मोमेंटम का जो कंजर्वेशन पढ़े हैं उसी से इसको हम लोग करेंगे। और क्या करेंगे कि लीनियर जो वेलोसिटी है, मान लेते हैं कि जो इसका रिकॉइल वेलोसिटी होगा वो v होगा, तो v into one hundred fifty will be equals to one point five into sixty, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं, है कि नहीं। और v will be equals to one point five into sixty upon one hundred fifty, है कि नहीं, ऐसा हो सकता है कि नहीं, हम्म ठीक है। तो अभी अगर हम लोग इसको जो है कैलकुलेट करना चाहें तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन्टी अपॉन वन हंड्रेड फिफ्टी, है ना, जीरो जीरो कैंसिल आउट, तो ये बच जाएगा आपका माइनस ये आ जाएगा कितना, 0.6 मीटर पर सेकेंड, 0.6 मीटर है ना। इसको अगर डिवाइड करेंगे आप लोग तो 0.6 मीटर पर सेकेंड आ जाएगा इसका आंसर, है ना। रिकॉइल वेलोसिटी, जो तोफ जो है पीछे की ओर कितना वेलोसिटी से क्या होगा, उसको झटका लगेगा, ठीक है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सातवां प्रश्न हमारे पास है, सम ऑफ, सातवां प्रश्न हमारे पास है, sum of two forces acting at a point. किसी एक पॉइंट पर जो है दो फोर्स जो है वो लग रहा है, है ना। उसका सम जो है, उसका जो सम है वो 100, सॉरी, 8 न्यूटन है, है ना। कितना है, 8 न्यूटन है, ठीक है। क्या है, 8 न्यूटन। अब बताया जा रहा है if the resultant of the force, if the resultant of the force is at right angle, जैसे कि मान लेते हैं कि ये एक पॉइंट हमारा ए है, है ना, इस पर जो है दो फोर्स लग रहा है जिसका रिजल्टेंट, दोनों, दोनों फोर्स का रिजल्टेंट जो है वो इसके 90 डिग्री में है, है ना, इस तरह का 90 डिग्री में है। दो फोर्स इस पॉइंट पे लग रहा है, है कि नहीं। बोल रहा है resultant force is at right angle to the smaller of the two forces, मतलब ये छोटा फोर्स है, ये छोटा फोर्स है, मान लेते हैं कि ये छोटा फोर्स है, इसको हम लोग P मान लेते हैं और ये बड़ा वाला को Q मान लेते हैं। दो फोर्स यहाँ पर लग रहा है इस पॉइंट A पर, है ना, और वो जो है ये छोटे वाले फोर्स से, मतलब छोटा वाला जो फोर्स है P is smaller than Q, छोटा वाला जो फोर्स है उसके साथ वो 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, कौन, रिजल्टेंट फोर्स R, है ना। अब बोला जा रहा है कि, अब बोला जा रहा है क्या कि the has a magnitude of 4 newton, इस रिजल्टेंट फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो कितना है, तो वो 4 न्यूटन है, ठीक है, 4 न्यूटन है। क्या बोला जा रहा है, two forces and has magnitude of 4 newton, ठीक है। ये जो रिजल्टेंट फोर्स है उसका मैग्नीट्यूड जो है वो 4 न्यूटन है, ऐसा बताया जा रहा है, ठीक है। Sum of two forces acting at a point is 8 Newton. If the resultant of the force is at right angle to the smaller of the two forces and has a magnitude of 4 Newton. Sorry, ये जो है इसका जो है 4 न्यूटन है, मतलब P का जो वैल्यू है वो 4 न्यूटन है, मतलब स्मॉलर का जो है उसका जो वैल्यू दिया गया है वो 4 न्यूटन दिया गया है, है ना। इसको थोड़ा सा इसका जो है फोर न्यूटन दिया गया है, ठीक है, P का वैल्यू, ठीक है। और दोनों का सम जो है रिजल्टेंट फोर्स जो है वो एट न्यूटन दिया गया है, ठीक है। अभी देखिए ये इलेवेंथ का थोड़ा सा टॉपिक यहाँ पर आ, आ गया है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर अगर पैरेललोग्राम लॉ लगाएंगे, वेक्टर एडिशन का जो है पैरेललोग्राम लॉ अगर लगाएंगे इस तरह से, है ना, तो ये एक पैरेललोग्राम इस तरह से बन जाएगा, ठीक ना, इस तरह से एक पैरेललोग्राम बन जाएगा, ठीक है। तो जिसमें ये इसके बराबर होगा, ये इसके बराबर होगा, ठीक है। मतलब हम लोग अगर यहाँ पर एक जो है पैरेललोग्राम बना ले, इसको पूरी तरह से हटा देते हैं, हम दूसरी दूसरी जो है दूसरा एक फोटो बनाते हैं, है ना, जिससे आपको पूरा पता चलेगा अच्छे से। पैरेललोग्राम अच्छे से बनना चाहिए तभी समझ में आएगा ये क्वेश्चन, है ना। तो हम लोग पैरेललोग्राम पहले अच्छे से बना लेते हैं, एक पैरेललोग्राम, ठीक है। अभी देखिए इसके साथ जो ये एंगल बना रहा है वो 90 डिग्री बना रहा है। ये जो है हमारा P है जो कि चार न्यूटन इसका दिया हुआ है वैल्यू, रिजल्टेंट जो है वो आठ न्यूटन है, और ये हमारा Q है जो बड़ा है, P, P जो है वो छोटा है Q से, है ना, और रिजल्टेंट जो है R जो है हम लोगों का दिया हुआ है आठ न्यूटन दिया हुआ है, ठीक ना। अब पूछा जा रहा है कि इस P और जो Q का जो है वो वैल्यू जो है वो क्या दिया हुआ है, मतलब जो इंडिविजुअल फोर्सेस का जो वैल्यू है वो दिया, माने हम लोगों को बताना है रिजल्टेंट फोर्स, ठीक है, रिजल्टेंट फोर्स जो है वो हम लोगों को बताना है, ठीक है। तो अभी जो है हम लोग क्या बताएंगे यहाँ पर, चलिए देखते हैं। तो इस तरह से अगर हम लोग देखें तो ये एक ट्रायंगल बन गया है, है ना, एक ट्रायंगल बन गया है, तो ये इसके Q के बराबर ये होगा और ये P के बराबर होगा, ठीक है, ये दोनों आपस में बराबर होगा, है ना। तो हम लोग अगर इस तरह से करें, हम लोग क्या करें कि Q square, Q square will be equals to four का square, Q square will be equals to four का स्क्वायर प्लस P का स्क्वायर, है ना। मतलब क्या कि हम लोग इसको जो है इसके बराबर बोल सकते हैं, इसीलिए हम लोग Q का स्क्वायर लिख रहे हैं, है ना। ये राइट एंगल है, ठीक है, तो ये हाइपोटेनस हो जाएगा हमारा, ठीक ना, ये हाइपोटेनस हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से अगर हम लोग यहाँ पर क्या करें, इस Q square minus minus P square will be equals to four का स्क्वायर दैट इज सिक्सटीन। अब हम लोग लिख पाएंगे A square minus B square, तो इसको हम लोग लिख पाएंगे पी क्यू प्लस पी और क्यू माइनस पी, ये सिक्सटीन। अब देखिए इन दोनों फोर्स का जो सम है वो दिया हुआ है दैट इज एट न्यूटन। दोनों फोर्स का जो सम दिया हुआ है दैट इज एट न्यूटन दिया हुआ है, है ना। तो देखिए चलिए यहाँ पर आते हैं थोड़ा सा। तो Q प्लस P का जो है एट यहाँ पर हम पुट कर सकते हैं और Q माइनस P वो जो है यहाँ पर रहेगा सिक्सटीन हो जाएगा और Q minus P will be equals to two आ जाएगा, ठीक है। Q माइनस P आ जाएगा क्या, टू। अभी देखिए Q plus P is equals to eight and Q minus P is equals to two आ गया हमारा। तो यहाँ पर अगर हम लोग इस तरह से करें तो two Q will be equals to ten, so Q will be equals to five, है ना। अब इसी में से किसी एक इक्वेशन पर पुट कर दें, है ना, वैल्यू, जैसे कि Q plus P, Q plus P is equals to Q plus P is equals to eight दिया हुआ है, तो Q का वैल्यू फाइव है तो P का वैल्यू कितना आ जाएगा थ्री, है ना। तो थ्री और फाइव आ गया, थ्री और फाइव आ गया, मतलब ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो तीन न्यूटन और पांच न्यूटन ऐसा जो है फोर्स होगा दोनों P और Q का जो वैल्यू होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सातवां आठवां प्रश्न है हमारे पास, whenever a horse pulls a cart the force helpful in the moment of the horse is the force exerted by. जब जो है टांगा चलता है, है ना, टांगा इस तरह से चल रहा है, ठीक ना, इस तरह से चल रहा है, ये चक्का जो है लगा हुआ है, तो अब घोड़ा इसमें बंधा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो अब ये टांगा जो चल रहा है, ये घोड़ा जो फोर्स लगा रहा है रोड पर और उसका जो रिएक्शन फोर्स उसको मिल रहा है उसके सहारे वो चल रहा है, मतलब जो ग्राउंड उस घोड़े पर फोर्स लगा रहा है उसके कारण वो चल पा रहा है। तो हॉर्स ऑन द ग्राउंड और ground on the horse, ground on the horse, ठीक है, ग्राउंड जो फोर्स लगा रहा है हॉर्स पर उसके कारण जो है वो चल पा रहा है, ठीक है। चलिए नौवां प्रश्न है, A body of one quintal moves with a constant velocity of 1000 meter per second per second. Velocity जो है दिया हुआ है 1000 मीटर पर सेकंड। वेलोसिटी जो है वो दिया हुआ है 1000 मीटर पर सेकंड और मास जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है वन क्विंटल, है ना, वन क्विंटल, ठीक है, वन क्विंटल दिया हुआ है। तो हम पूछा जा रहा है कि फोर्स एक्टिंग क्या होगा, फोर्स एक्टिंग क्या होगा। तो देखिए हम लोग फोर्स इज इक्वल्स टू क्या जानते हैं, F is equals to M into A, और ए क्या होता है, ए होता है rate of change of velocity. तो rate of change of velocity मतलब यहाँ पर रेट तो चेंज हो ही नहीं रहा, कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ चल रहा, तो यहाँ पर एक्सेलरेशन जो होगा वो जीरो हो जाएगा। एक्सेलरेशन जीरो होने के कारण ये पूरा फोर्स का वैल्यू जो है वो जीरो हो जाएगा, है ना। तो इसीलिए ये फोर्स का वैल्यू जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पर उस बॉडी पर कोई भी फोर्स नहीं लग रहा है, जीरो हम लोग वहाँ का वैल्यू बोलेंगे, है ना। चलिए आज के सेशन का जो है लास्ट क्वेश्चन जो है वो अंतिम प्रश्न जो है, a particle of mass m strike struck elastically against a wall at an angle of incidence 60 degree with a velocity v, the change in.